Well guys, अगर आप एक washing machine लेने का सोच रहे हो और आपको चाहिए कम पैसों में ज्यादा कैपेसिटी, तो Semi Automatic machine ऐसी मशीन्स होती हैं जो कि आपको कम बजट में ना ज्यादा कैपेसिटी दे देती है। लाइक सात आठ केजी की washing machine दस बारह हजार में आ जाती है। वहीं बात करें फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन से तो बारह से तेरह हजार में तो केवल वो शुरू होती है। अब यार अगर आपको Semi Automatic machine ही लेनी है तो देखो इन मशीन में ना बेसिकली होता क्या है, ये फुल्ली ऑटोमेटिक नहीं होती अपने नाम की तरह। लाइक फुल्ली ऑटोमेटिक में आपको जस्ट कपड़े डालने हैं, आप फ्री हो, उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, एक बेसिक टाइमर लग जाता है और, और घंटे भर में आपके कपड़े धुल के बाहर आ जाते हैं। लेकिन बात करें ना Semi Automatic machines की, तो इनमें होता क्या है, दो ड्रम्स होते हैं, एक कपड़े धोने का ड्रम एंड दूसरा होता है कपड़ों को सुखाने यानी ड्राई करने का ड्रम। सो that इसका नाम है Semi Automatic machine. यहाँ पर आपको कपड़े धुलने के बाद उन कपड़ों को दूसरे ड्रम में डालना होता है सूखने के लिए एंड बीच में कुछ एक्टिविटीज भी करनी पड़ती है, लाइक वाटर ड्रेन करना पड़ता है एंड काफी कुछ मैनुअली होता है। बट अगर आप कन्विंस्ड हो कि आपको Semi Automatic washing machine ही लेनी है तो गाइस इन टुडेज वीडियो में आपको बताने वाला हूँ india की top five best semi automatic washing machine जो कि 2023 की दी बेस्ट मशीन्स हैं। सारी जो मशीन्स है ना लगभग 10 से बारह हजार के आसपास आ जाती है एंड हर कैपेसिटी की washing machine की लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। लाइक वीडियो में अगर मैं आपको 7 केजी बता रहा हूँ तो उसकी 6 KG, 6.5 KG and different different variants आपको डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक्स में मिल जाएंगे। अगर आप ETetra Hub पर नए हो then hit that subscribe button, बगल वाले बेल आइकन को दबा दो। बाकी गाइस चलिए let's get started. Guys list में सबसे पहले आती है नंबर 5 है which is Amazon Basics washing machine. यार अमेजॉन बेसिक्स की ये जो washing machine है ना, मैं 7 केजी वाली बता रहा हूँ आपको। यहाँ पर आपको थोड़े बहुत हैवी वॉश फंक्शंस वगैरह मिल जाते हैं। सबसे पहले लुक वाइज बात करूं, व्हाइट कलर के काफी elegant एंड क्रिस्पी कलर में आती है। आपको ड्रेन आउटेज पाइप साथ में मिलता है मशीन के। बॉडी काफी ड्यूरेबल है देखने में एंड 7 केजी की है लेकिन लगती छोटी है, आपको रखने में आसानी होगी। washing machine में आपको 2 वॉश प्रोग्राम्स मिल जाते हैं, ऑटो टेम्परेचर कट ऑफ मिल जाता है and wash timer and selector मिल जाता है अलग से। वॉश टाइमर के साथ साथ आपको स्पिन टाइमर भी मिलता है अलग से एंड नॉर्मल ड्रेन हैवी, तीन अलग अलग वॉशेस के लिए वॉश ड्रेन सेलेक्टर भी मिल जाता है। बाकी लास्टली एक इग्निशन मिलता है जिसके थ्रू आप स्विच कर सकते हो वॉश एंड स्पिन के बीच में। लिड पैनल्स प्लास्टिक में मिल जाते हैं ब्लू कलर के। इसकी परफॉर्मेंस की बात करूं तो 1300 आरपीएम की मोटर लगी हुई है इस मशीन में। साथ के साथ buzzer, caster wheels, twin water inlet, lint filter, punch type pulsator, anti rust plastic body आती है and waterproof and shock proof panels मिलते हैं। यार ओवरऑल इस washing machine की बात करूं ना, इसमें आपको 7 केजी तक की वॉश एंड 4.6 केजी तक का ड्रायर मिलता है। अगर आपकी फैमिली थोड़ी बड़ी है, 5 से 6 लोगों की है, आपका काम इस washing machine में आराम से चल जाएगा। बट अगर आपको छोटी चाहिए तो इसमें छोटे वेरिएंट्स भी अवेलेबल है एंड अगर बड़ी चाहिए तो बड़े वेरिएंट्स भी अवेलेबल है। वेल सभी की लिंक्स दे चुका हूँ डिस्क्रिप्शन में। इस वाली washing machine का प्राइस लगभग 9,500 के आसपास है। अब ओवरऑल गाइस इस washing machine पे आपको 2 इयर्स की वारंटी मिलती है एंड 5 इयर्स की वारंटी मिलती है ऑन मोटर।
Which is Godrej semi automatic washing machine. यार गोदरेज की ये जो washing machine है ना, ये भी 7 kg कैपेसिटी के साथ ही आती है, बट यहाँ पर ना बिल्ड क्वालिटी काफी ज्यादा अच्छी है अमेज़न के कंपैरिजन में। आपको spin timer, wash selector and wash timer सारी चीजें मिलती हैं इसमें भी। जो वॉश टाइमर है वो 35 मिनट तक का आ जाता है। बाकी स्पिन एंड वॉश के बीच का शिफ्टर मिल जाता है washing machine के अंदर। जो वॉश इनलेट पाइप है वो ऊपर की तरफ ही मिलता है, सेम अमेज़न बेसिक की तरह। आप तीन तरह के अलग अलग वॉश में सेलेक्ट कर सकते हो, like regular, drain and strong. अंदर के जो ड्रम है सेम प्लास्टिक बॉडी में ही आते हैं, बाहर से पूरी प्लास्टिक बॉडी है, बट जो प्लास्टिक का मटेरियल की क्वालिटी है वो काफी अच्छी आती है इन कंपैरिजन टू अमेज़न। बाकी ऊपर की तरफ आपको सेम प्लास्टिक लिड मिलती है, बट यहाँ पर जो आपको मोटर मिलती है वो 1400 आरपीएम की आती है एंड तीन तरह के वॉश प्रोग्राम्स हैं यहाँ पे। बाकी तो इसमें भी आपको कार्ट्रिज लिंट फिल्टर मिल जाता है, कास्टर व्हील्स मिलते हैं, एक्टिव सोप का ऑप्शन है, स्पिन शावर है, जो इसकी मोटर है उसके ऊपर पांच साल की warranty and overall washing machine के ऊपर आपको दो साल की वारंटी मिलती है, सेम अमेज़न बेसिक्स की तरह। प्राइस की बात करूं बारह हजार रुपए में आ जाती है, बट ऑफलाइन में इसका प्राइस थोड़ा सस्ता है। अगर आप इसको ऑफलाइन परचेस करते हो तो आपको लगभग ग्यारह हजार के आसपास मिल जाएगी। Now guys, here comes the third one which is Samsung inverter washing machine. अब यार सैमसंग ना हमेशा अपने प्रोडक्ट्स में इनोवेशन लाने की कोशिश करता है। सबसे पहले बात करूं इस washing machine के लुक की, तो यार लुक वाइज ना ये washing machine काफी ज्यादा अलग निकल के आती है। आपको washing machine की बॉडी भी काफी हैवी मटेरियल में मिलती है एंड कुछ नए फीचर्स के अलावा ये washing machine काफी कम दामों में आती है। यहाँ पर मैं जिस washing machine की बात कर रहा हूँ ये सेवन के जी कैपेसिटी के साथ आ जाती है। सेम आपको दो ड्रम्स मिल जाते हैं, एक वॉश एंड एक स्पिन ड्रम। यहाँ पर आपको एयर टर्बो ड्राइंग मिलती है जो कि थोड़ी बहुत जल्दी ड्राई कर देती है आपके कपड़ों को। डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी मिल जाती है, तो जो बाकी washing machine है उनसे काफी कम आवाज आती है इसमें। आपको चाइल्ड लॉक मिलता है, डिले एंड मिलता है, मैजिक डिस्पेंसर मिल जाता है, इको टब क्लीनिंग मिल जाती है, एयर टर्बो मिलता है और बड़े व्हील्स हैं इसके थोड़े से। साथ के साथ जो दोनों लिड है वो प्लास्टिक की आती है ऊपर की। बाकी यहाँ पर आपको वॉश टाइमर मिल जाता है, तीन तरह की वॉश का सिलेक्शन मिल जाता है जहाँ पे नॉर्मल, जनरल, हैवी कर सकते हो। ड्रेन सेलेक्टर भी मिलता है इसमें जो बाकी washing machine में नहीं मिलता एंड उसके अलावा स्पिन टाइमर भी मिल जाता है। बाकी washing machine के ऊपर आपको same two years warranty on product and five years की वारंटी ऑन मोटर मिल जाती है। प्राइस की बात करूं ग्यारह हजार छह सौ रुपए में आ जाती है। यार मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड है ये washing machine. अगर आपका बजट इसके आसपास है ना और आपको एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट लेना है, आप डेफिनेटली इस वाली washing machine को ले सकते हो। Now guys, here comes the second one which is Whirlpool 7.5 kg 5 star washing machine. यार Whirlpool की ये washing machine ना साढ़े सात के जी की आती है और ये washing machine भी काफी कम बजट में आती है। यहाँ पे मैं आपसे बात करूं इस washing machine के बारे में तो यहाँ पर आपको इनबिल्ट कॉलर स्क्रबर मिल जाता है, सुपर सोक टेक्नोलॉजी मिल जाती है। इसकी जो मोटर है ना वो भी 1400 आरपीएम की आती है। सुपर सोक टेक्नोलॉजी की मदद से आप soaking and scrubbing continuously 25 minutes तक कर सकते हो। तीन तरह के यहाँ पे आपको वॉश प्रोग्राम्स मिल जाते हैं, delicate, normal and heavy. Inbuilt आपको स्क्रबर मिल जाता है जो कि आपको एक परफेक्ट वॉश देता है फॉर क्लोथ्स। बाकी एस वॉश स्टेशन है, लाइक एक राइट में लिड खुल जाती है, लाइक उसके ऊपर आप रख के कपड़ों को कैरी कर सकते हो आसानी से। लुक वाइज ये washing machine ना बाकियों से काफी डिफरेंट है, ब्लैक कलर के काफी प्रीमियम लुक में आ जाती है। बाकी आपको तीन टाइमर मिल जाते हैं, like dry timer, drain selector and wash timer. यार अब इस washing machine की जो सबसे अच्छी यूएसपी है ना वो है Price and the capacity. आपको साढ़े सात के जी की washing machine केवल साढ़े ग्यारह हजार रुपए के प्राइस पे मिल जाती है। बाकी वारंटी की बात करूं, सेम आपको टू ईयर वारंटी मिलती है on product and three years की वारंटी मिलती है ऑन मोटर। बाकी आप इसमें वारंटी एक्सटेंड भी करवा सकते हो, वो सब आप लिंक्स के थ्रू जाके चेक कर लेना। Now guys, here comes the last and the best one, which is LG 7 kg 5 star washing machine. यार मैं सर्टिफाई करता हूं आपको, अगर आप इस washing machine को लोगे ना, 10 साल तक ये washing machine कहीं नहीं जाने वाली। मैं ऑलरेडी इसका एक वर्जन यूज कर रहा हूं पिछले 8 साल से एंड लास्टली मैंने फुल्ली ऑटोमेटिक में अपग्रेड किया है, बट ये washing machine भी अभी भी चालू है एंड काम चल रहा है हमारा आराम से। बात करूं इस washing machine की तो देखो सेवन के जी वाले वेरिएंट की बात कर रहा हूँ। वैसे सभी वेरिएंट्स में थोड़े बहुत ही फर्क है, ज्यादातर सेम है सब कुछ। आपको तेरह सौ आरपीएम की हाई स्पिन मोटर मिल जाती है यहाँ पे, लो वाटर कंजप्शन मिल जाता है। बाकी सेम बाकी मशीन्स की तरह आपको दो ड्रम्स मिलेंगे। लुक वाइज ये washing machine काफी ज्यादा एनहेंसिंग लगती है एंड एक रिच लुक देती है। आपको ड्रेन सेलेक्टर मिल जाएगा, स्पिन टाइमर मिल जाएगा, तीन तरह के वॉश मोड्स मिल जाते हैं, wash timer and wash selector भी मिलता है। बाकी वॉशिंग एंड सोकिंग के बीच का लीवर मिल जाता है। आपको यहाँ पर रोलर जेट पल्सेटर मिलता है नीचे की तरफ। अब ये बला करती क्या है, देखो अगर आपके कपड़े इसमें मशीन में जाके घूमते हैं ना तो वो ऑलमोस्ट 360 डिग्री घूम जाते हैं, तो कपड़े काफी ज्यादा अच्छे तरीके से धुलते हैं। आपको कॉलर स्क्रबर भी मिलता है इसमें सेम Whirlpool की तरह। बाकी लिंट कलेक्टर मिल जाता है, अगर आपके कपड़ों में कोई भी गंदगी वगैरह होती है तो उस गंदगी को वो कलेक्ट कर लेता है। बाकी देखो अलग अलग वेरिएंट्स अपने ड्राई फीचर को अलग अलग नाम दे देते हैं। यहाँ पर आपको विंड जेट ड्राई मिल जाता है, सैमसंग एयर टर्बो नाम देता है। अब देखो यार ये washing machine ना थोड़ी सी महंगी आती है बाकी washing machine से, लगभग तेरह हजार रुपए का आता है इसका सेवन के जी वाला वेरिएंट। एंड यार देखो अलग अलग वेरिएंट्स का अलग अलग प्राइस है, सारे वेरिएंट्स डिस्क्रिप्शन में दे दिए मैंने आपको, वो आप ले सकते हो। पांच से छह लोगों के लिए सेवन के जी वाला वेरिएंट काफी है। बाकी यार आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है ना देन लाइक करना, नीचे कमेंट्स में मेरे को बताओ और किस किस washing machine के ऊपर आप वीडियो देखना चाहते हो। बाकी मैं मिलता हूँ आप लोगों से जल्दी किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में।